Books That Speak में आप सभी का स्वागत है जादव दुनिया का सबसे बहतरीन काम करते हैं वे जंगल पैदा करते हैं कैसे? ये कहानी सुनते हैं और जानते हैं बच्चो आज की ये कहानी रियल लाइफ हिरो जादव मुलाई पाएंग अंकल की है जो असम के माजूली गाउं में रहते हैं तो ये कहानी आप जरूर सुनियेगा कहानी का शीरशक है जादव का जंगल ओरिजनल स्टोरी जादव आण दे ट्री प्लेस बाई प्रथम बुक्स कहानी लिखी है विनायक वर्मा बहुत सुन्दर चित्र बनाये है उन्होंने ही विनायक वर्मा हिंदी में अनुवाद मधू बी जोशी कहानी का वाचन असावरी दोशी ये है जादव जादव को पेड लगाने का जुनून है इन्हें कई पेडो वाली जगहे अच्छी लगती है क्योंकि वो जिंदगी से भरपूर होती है पेड पौधो और जानवरों को देख इन्हें खुशी मिलती है बिना पेडो वाली जगहे देख जादव बहुत उदास हो जाते है क्योंकि वहाँ सब कुछ बेजान होता है बर सो पहले जादव ब्रह्म पुत्र महानदी के किनारे किनारे कही जा रहे थे कि वो एक बेजान बिना पेडो वाली जगा जा पहुँचे वो जगा बिलकुल सूखी और गरम थी वहाँ की रेद भुरभुरी थी और उस पर धारिया सी नजर आ रही थी रेद पर धारिया? अजीब सी बात थी गौर से देखने के लिए जादव थोड़ा करीब गए दूर से जो धारिया नजर आ रही थी वो दरसल साप थे जादव ने सोचा की बीती रात पानी बढ़ा होगा जिससे ये किनारे पर आ गए होंगे ये साप सामान्य स्वस्थ सापों की तरह सरसरा और लहरा नहीं रहे थे जादव उनके बीच पहुँचे तो भी न उन्होंने फुफकारा ना वहां से भागे ना ही उन्हें काटने की कोशिश की वो तो बस रसियों की तरह थके हारे अलसाए से पड़े रहे बेचारे साप गर्मी से बेहाल है काश इन्हें यहां थोड़ी सी चाया मिल जाती काश इस उजाड जगह पर कुछ पेड होते जादव से सापों को इस तरह धूप में जुलस कर मरते नहीं देखा जा रहा था ये नजारा देखकर वो इतने दुखी हुए कि वो बैटकर रोने लगे लेकिन जल्दी ही उनकी बुद्धी काम करने लगी अब और रोना नहीं है अपसे सिर्फ कोशिश करनी है वो तेजी से अपने गाव की और दोड़े और वहां पहुँचकर बास के अखुए एक थैले में ठूस ठूस कर भरने लगे दूसरे पेड़ पौधे गरम रेत में नहीं पनप पाएंगे लेकिन बास लग जाएगा बास याने के बामबू बास बहुत कुछ सह सकता है बास के अखुए लेकर जादव उस बंजर रेतीली जगा पर पहुँचे और उन्हें जगा जगा रोपने लगे गरम मौसम में ये बहुत कठिन काम था और उन्हें इसमें कई बरस लग गए एक साल महानद सूख कर एक पतली सी धारा भर रह जाता तो दूसरे साल उसमें बाड आ जाती कभी उसके सेलाब में काफी सारी रेत बह कर आ जाती तो कभी उसकी धारा में तमाम रेत बह जाती जोरदार बारिश के दिन आये और चले गए लेकिन जादवने बास की रोपाई जारी रखी समय आने पर बास के अखों में से जड़े फूटी और बास के जुर्मुट पनपने लगे बासों के बढ़ने के साथ रेत पर छाया रहने लगी और इस छाया में कीडे मकोडे पनपने लगे किड़े मकोड़े जमीन के अंदर घुस कर अपनी सुरंगे बनाने लगे सुरंगे यानि की टनल बास के साए में जमीन का हुलिया बदलने लगा भुरभुरी सफेद रेत की जगा अब भुरी मिट्टी जमने लगी बेजान रेत जडों में जान फूकने वाली मिट्टी में बदल गई अब जादों को कोई गम नहीं था लेकिन वो पूरी तरह खुश भी नहीं थे उन्होंने अपने बास के जुर्मुट में नजर दोडाई और सोचने लगे बिना पेडो वाली जगा से कुछ पेडो वाली जगा बहतर है लेकिन कितना अच्छा हो अगर ये कई पेडो वाली जगा बन सके ये बात सोचकर ही वो रोमांचित हो उठे जादव अपने गाव लोटे और वहां पहुँचकर तरह तरह के पेड़ पौधों के बीज और पौध इकठे करने लगे उन्होंने वालकोल, अरजुन, एजार, गुलमोहर, कोरई, मोज और हीमोलू के पौध और बीजों से तीन पड़े बड़े थैले भर लिए अब हमारी जगह बंजर नहीं है वहां कम से कम कुछ हरियाली है और वहां सूखी रेत नहीं, भूरी मिट्टी है अब हम वहां इन में से कोई भी पौध रोप सकते है, बहुत कुछ उगा सकते है खूब सारे पौधे और बीज लेकर जादव कुछ पेड़ो वाली जगह जा पहुँचे और इस तरह वो खाली जगह देखकर वहां पौधे रोपने लगे और बीज बोने लगे ये कड़ी मेहनत का काम था, उनकी पीठ दुखने लगती थी उन्हें पौधे लगाते लगाते कई बरस बीद गए, गाव कजबो में बदल गए जमीन तो जमीन, आसमान तक की रंगत में फरक पड़ गया सुबह नारंगी और दिन में नीला नजर आने वाला आसमान कभी बैंगनी तो कभी गुलाबी नजर आने लगा हवा धूल भरी हो गई और नदी मटमैली लेकिन जादव के हितैशी कीडे मकोडे मिट्टी को उलट पलट कर उपजाओ बनाते रहे उनके उचे उचे बासों ने छाओ दी और हवा को धंडा रखा और जादव ने ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाने की मुहीम को जारी रखा जल्दी ही उनके रोपे वालकोल, अरजून, एजर, गुलमोहर, करोई, मोज और हिमोलू के पौधों ने जड़े पकडली और बड़े होने लगे बड़े होने पर उनके बीज बिखरने लगे नए बीज से निकले पौधे जड़े फैलाने लगे नाजुक पौधे, मोटे, मजबूत तने वाले हो गए तनों से और डालिया निकली और आसमान को छूने की कोशिश करने लगी जो कभी एक बिना पेडो वाली जगह हुआ करती थी न ऐसी बंजर और बेकार जगह अब एक शानदार हरियाली से भरी कई पेडो वाली जगह बन गई थी अब यहां हरे भरे पेड लहलहा रहे थे लेकिन जहां बहुत सारे पेड हो वहां पेडों पर रहने वाले जीव जन्तु ना हो ऐसा कैसे हो सकता था? एक जीव से शुरू हुआ ये सिलसिला आगे बढ़ता चला गया सबसे पहले पक्षी आए कोई पास से तो कोई दूर से तमाम सारे पक्षी जादव के लगाए पेडों में घोसले बनाने के लिए आ गए इनमें गिद भी थे और हवासिल भी सारस भी थे और बत्तके भी सुरीली आवाज में गाने वाले पक्षी भी आए और तीखे स्वर बिखेरने वाले पक्षी भी आए और वार्बलर थ्रश दुम हिला कर फुदकने वाले पक्षी आ गए और एक स्वर में रट लगाने वाले पक्षी भी आ गए जादव के बनाए मधुबन में फिराए जानवर वहाँ पेडों की कमी नहीं थी इसलिए वहाँ आ बसने के लिए जानवरों का ताता लग गया कोई कूद फात कर आया कोई डाल डाल पर छलांगे मारते हुए तो कोई मटक मटक कर चलते हुए गौर, हिरन, खरगोश और गिबन आये हाथी आये, बाग आये और गिंडे भी आकर बस गये आखिर में आये साप लहराते, बल खाते, सरसराते साप जादव के पेडों की चाओं में ठंडक का मजा लेने के लिए जब जादव ने देखा की साप आ गये है तो उनका जी भर आया वो धम से जमीन पर बैट गए और खुशी के आसू उनकी आखों से बह निकले खुशी के मारे उन्हें सापों के काटने का भी डर नहीं रहा जादव ने अपनी कोशिशों से जिस बिना पेडों वाली जगह को पेडों से भर दिया था वहां अब जिधर देखो पंक, चोंच, डैने पंजे, पूँच और जहरीले दात नजर आते थे जिधर जाए नजर उधर हरियाली का रंग भरा धूप में भी हरा छाओ में भी हरा हर तरफ हरा ही हरा जादव की कई पेडों वाली जगह अब जंगल में बदल चुकी थी और जादव की खुशी का ठिकाना न था इसके बाद जादव के मन में एक और विचार आया एक कई पेडों वाली जगह होना अच्छी बात है लेकिन कितना अच्छा हो अगर बहुत सारी कई पेडो वाली जगह होतो इसलिए अपना बीजों से भरा थैला कंधे पर लाद वो निकल पड़े दुनिया भर में पेड लगाने चलते चलते उन्हें जहां कही बिना पेडो वाली जगह मिलती वो वहां बीज बोते जाते वो पेड लगाते रहे, लगाते रहे, लगाते रहे लेकिन दुनिया में बिना पेडो वाली जगह बहुत है और कई पेडो वाली जगह बहुत कम ये वड़ी बुरी बात है लेकिन जादव अब पहले की तरह बैट कर रोने वाले नहीं है जादव बीज बोते है उन सब को फिर से खड़ा करना कठिन काम है, समुद्र का जलस्तर बढ़ रहा है और हवाओं में ठंडक बढ़ती जा रही है, कस्बे शहर बन गए है और जादव बुढ़े होते जा रहे है, लेकिन अब भी उन्होंने पेड लगाना बंद नहीं किया है, वो पेड लगाते जा रहे है, जादव तब तक पेड लगाते रहेंगे जब तक की सारी दुनिया एक सुन्दर सलोनी और खुशहाल कई पेडो वाली जगह नहीं बन जाती, देखते हैं जादव का असली जीवन, जादव मुलाई पाएंग एक परियावरण सवरक्षन करता है, जिन्हें पदमश सरकार द्वारा दिये जाने वाले सबसे बड़े नागरिक सम्मानों में से एक है, जादव असम के माजुली गाउं में रहते हैं, सोलह साल की उम्र में ब्रह्मपुत्र के रेतीले किनारे पर सापों को गर्मी में तडप-तडप कर मरते देख जादव बेहत दुखी हुए औ और उन्होंने वहां कुछ हायादार पेड लगाने का फैसला किया, सबसे पहले उन्होंने आसानी से पनपने वाले बास लगाए, बड़ी महनत से एक एक करके लगातार पेड लगाते लगाते उन्होंने पूरा जंगल ही खड़ा कर दिया, ये बात है 1989 की, यानि की 1979, अगल इकी धारा में 5500 हेक्टर का रेतीला टापू अब घने जंगल में बदल चुका है, जिसमें किस्म किस्म के पेड़ पौधे और जीवजन्तु पाये जाते हैं। इनमें हाथी, बाग, कपी, हिरन और कई किस्म के स्थानिय और प्रवासी पक्षी शामिल है। जादव ने हर रोज खुद जाकर अपने जंगल की देखरेक का सिलसिला जारी रखा है। आज भी उन्हें जहां कही थोड़ी सी खाली जगह दिखाई देती हैं, वो वहाँ पेड़ पौधे लगा देते हैं। तो कैसी लगी आपको ये जादव काका की कहानी? हम सब भी उनसे इंस्पायर हो सकते हैं न? तो और ऐसी बहुत सारी कहानिया सुनने के लिए बुक्स धाट स्पीक इस चैनल पर जरूर आईएगा, यूट्यूब पर और अलग-अलग पॉड्कास्टिंग चैनल पर, वेबस साइट www.booksthatspeak.com मिलते हैं अगली कहानी में, बाई बाई, शुक्रिया